हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है वो मेरे parrot fish tank के ऊपर होने वाला है। तो बहुत दिन से parrot fish के ऊपर कोई भी वीडियो नहीं आया था, प्लस मैं कोई भी वीडियो अपलोड भी नहीं कर पा रहा था। आप सबको पता है मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। फिलहाल पिछला वाला वीडियो आप सब देखे होंगे, उसमें हम सब बात की थी कि लो कॉस्ट में आप अच्छा प्लांटेड एक्वेरियम कैसे बना सकते हैं। अगर आप नहीं देखे वो वाला वीडियो तो आप जाकर देख सकते हैं, इसलिए इसके पिछले वाला वीडियो है, ठीक है। आज हम सब बात करेंगे हमारे प्यारे parrot fish के ऊपर। तो सबसे बेस्ट फिशेस होती है अगर फिश हॉबीस्ट की बात करें तो parrot फिशेस बहुत ज़्यादा बिकने वाली मछली है और बहुत लोग पसंद करते हैं। आज इसके ऊपर बात करेंगे और इस टैंक के अपडेट के ऊपर भी बात करेंगे, ठीक है। एक्चुअल में मेरे पास पहले मीडियम साइज की लगभग आठ parrot फिशेस थी और एक बड़ी साइज की जो आप देख रहे हैं, इसका नाम भी आप सबको शायद पता होगा अगर आप मेरे पुराने व्यूअर्स होंगे तो इसका नाम मॉरिस मैं रखा हूँ, ठीक है। बाकी इसमें दो पेयर स्मॉल साइज के parrot फिशेस है जो नीचे छुप रही है, आप देख सकते हैं, और एक येलो बनाना सिकलेट भी है, ठीक है, मबूना सिकलेट इसको बोलते हैं। एक पीस ही मेरे पास बची हुई थी, एक न्यू वैरायटी की सिकलेट में लेकर आया हूँ टू पेयर, वो मैं आपको किसी और वीडियो में दिखाऊंगा। आज का जो टॉपिक होगा सिर्फ parrot फिशेस के ऊपर होगा। तो आप देख सकते हैं ये मेरी parrot टैंक को मैं ज़्यादातर स्टोनिश लुक दिया हूँ और ब्लैक सैंड यूज़ किया हूँ। तो अगर आपके पास रेड या येलो parrot है तो आप ब्लैक सैंड यूज़ करेंगे तो आपकी parrot फिशेस की जो कलर है वो बनी रहेगी। व्हाइट सैंड में उतना अच्छा नहीं दिखेगा आपका parrot फिशेस, पर अगर ब्लैक सैंड देते हैं और कुछ पत्थर ऐसा वाला रखते हैं तो बहुत अच्छा दिखेगा आपका टैंक। अगर आपको ये टैंक अच्छी लग रही हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसा हाइडिंग प्लेस देने से आपकी parrot फिशेस काफ़ी हद तक कम फाइट करती है। जैसे कि मेरी सारी parrot फिशेस बहुत कम फाइट करती है। ऐसे भी parrot फिशेस फाइटिंग तब करती है जब आप एक के बाद एक ऐड करते हैं। मतलब अगर आप पहले कुछ parrot फिशेस अपने टैंक में रखते हैं, फिर नया parrot फिशेस लाते हैं और उसको ऐड करते हैं, फिर दोनों में फाइटिंग शुरू हो जाती है, ठीक है। तो आपको ये बात हमेशा याद रखना है कि आपको फाइटिंग रोकने के लिए आपको एक साथ सारी parrot फिशेस को ऐड करनी चाहिए, ठीक है। parrot फिशेस रखना है तो कम से कम मिनिमम तीन फीट का टैंक ले, उसमें चार से पांच parrot फिशेस रख सकते हैं। देख सकते हैं ये एक दूसरे को दौड़ाएगी, पर दौड़ाने से कुछ नहीं होता है, दौड़ाने से वो एक दूसरे को काटती नहीं है, बहुत फ्रेंडली है, बहुत दिन से है सारे parrot फिशेस मेरे पास, लगभग एक साल से है मेरे पास सारी parrot फिशेस, और ये तो लगभग एक साल प्लस हो चुका है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है, तो, तो बहुत अच्छे से रहेगी। तो आप इस बात का ध्यान देंगे कि आप एक साथ parrot फिशेस लाएं, ठीक है, और आप एक साथ ही ऐड करें। उसमें अगर कोई parrot फिशेस आपकी फाइटिंग करती है तो सिंपल सा ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। उस parrot फिशेस को जो सबको दौड़ा रही है, सबसे फाइट कर रही है, उसको थोड़े देर के लिए निकाल दें। एक दो घंटा के लिए आप एक अलग से बाल्टीन में, बकेट में, किसी में भी रख दें, ऑक्सीजन वगैरह चला के, फिर थोड़ी देर बाद अगर आप ऐड करेंगे तो वापस से वो parrot फिशेस सही हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल मेरी पा, मेरे पास टोटल पांच parrot फिशेस और एक येलो बनाना सिकलेट है इस टैंक में। मैं, मैं आपको इसकी एक्टिव दिखाता हूँ कितनी ये मुझे पहचानती है। ये देखिए सारी आ जाएगी, अभी ये सबको फ़ीड मिल चुका है, अभी जस्ट ही मैं फ़ीड दिया हूँ। इसको मैं ऑप्टिमम का सिकलेट फ़ूड देता हूँ और ब्लड वॉर्म्स वगैरह देता हूँ, श्रिम देता हूँ, ठीक है। देख, आज ही इस टैंक को मैं थोड़ा मोड़ा इधर उधर सेटअप किया हूँ, ब्लैक सैंड ऐड किया हूँ और ये बड़े बड़े स्टोन, ठीक है। ये मैं सिकलेट के लिए स्टोन लाया था, तो सिकलेट तो अभी मेरे पास दो ही पेयर हैं, तो उसमें आवश्यकता नहीं पड़ी, तो मैं इसी टैंक में यूज कर लिया, ठीक है। जब मैं फोर फीट का सिकलेट टैंक बनाऊंगा उसमें उसमें वापस से ये पत्थर, ये स्टोन यूज कर लूंगा। ये स्टोन की प्राइस काफी हद तक मुझे बहुत अधिक पड़ी थी, पंद्रह सौ के आसपास पड़ी थी ये स्टोन की प्राइस। जितने भी आप बड़े स्टोन देख रहे हैं, आ, वैसे ये माउंटेन वगैरह में मिल जाती है, रिवर वगैरह में, पर आसपास है नहीं तो मुझे परचेज करना पड़ गया। और अब parrot फिशेस में कौन सी फिल्टर यूज करेंगे, तो या तो आप टॉप फिल्टर यूज कर सकते हैं या पावर फिल्टर यूज करते हैं कर सकते हैं। पावर फिल्टर ज़्यादा नहीं चलाएंगे, ठंड के दिनों में पावर फिल्टर का कम से कम यूज ही करें, दो, दो तीन आवर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें वाइट डिजीज होने का खतरा रहता है। अभी तो गर्मी का सीजन है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो अभी तो आप लगभग पाँच से छः घंटे पावर फिल्टर चला सकते हैं। फीडिंग आपको parrot फिशेस को दो से तीन बार जरूर कर देनी चाहिए, क्योंकि इसकी नेचर है, इसकी नेचर ये है कि ये भूख लगेगी तो एक दूसरे से ही फाइटिंग करना शुरू कर देती है। तो ये रिक्वेस्ट है कि आप इसे अगर दो से तीन बार फूड देते हैं, आप आठ आठ घंटे पे एक शेड्यूल इसका फिक्स कर दें, अपने सारे फिशेस जितने भी आप फिशेस रखते हैं शेड्यूल फिक्स कर दें, उसमें फिर आप फीड देंगे तो आपकी parrot फिशेस जरा सा भी फाइटिंग नहीं करेंगी, ठीक है। तो ये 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 सिकलेट वैरायटी की फिशेस होने के कारण एक दूसरे से बहुत फाइटिंग करती है, ठीक है। तो अभी भी देख रहे हैं एक दूसरे को दौड़ा रही है, तो आप दो से तीन बार फीड देंगे तो फिर सही हो जाएगा। और parrot फिशेस को स्टोन में ना रखें, सैंड डाल दें नीचे, जितना भी शुगर सैंड हो, सबसे महीन वाला जो सैंड आता है वो डाल दें, उसमें बहुत अच्छे से ये खेलती है। और तीन फीट में आठ नौ दस इतना नहीं रखना है, चार पाँच सफिशियंट है। मेरे पास पाँच ही और एक येलो बनाना सिकलेट है, इससे ज़्यादा रहेगी भी नहीं। और इसके साथ कोई tank mates वगैरह अगर रखना चाहते हैं तो ऑस्कर रह जाएगी, टीम फॉइल बार्ब रह जाएगी, टाइगर बार्ब भी रह जाती है, ठीक है। फिर इसके साथ मोनो एंजल्स वगैरह रह जाएगी, डेनियोस, जेबरा डेनियोस फिशेस रह जाएगी। आपको मोनो एंजल्स और जेबरा डेनियोस देखना है तो मैं आपको थोड़ा सा दिखाई देता हूँ। ये वाली है जेबरा डेनियोस और मोनो एंजल्स की टैंक जो आप पीछे देख रहे हैं साइड में। तो ये सब भी रह जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं करती है, ठीक है। पर आपको tank mates रखना है तो कम से कम फोर फीट प्लस टैंक लें, फोर फीट या फोर फीट से ज्यादा, ठीक है। आ, इस इस टैंक में बस पांच parrot रहेगी, तीन फीट के टैंक में पांच parrot और एक तो वो बस एक सिकलेट है, ऐसे ही है, ठीक है। पांच parrot से ज्यादा नहीं रह पाएगी, ठीक है। तो ये था parrot फिशेस के ऊपर वीडियो। बहुत ही मस्त मछली होती है, मतलब काफी दिन तक जीने वाली मछली में से एक है, जैसे कि जाइंट गुरामी, ऑस्कर वगैरह काफी समय तक जीती है। तो ये भी इसका लाइफ एक्सपेंड बहुत है, मतलब पंद्रह से बीस साल रह जाएगी आपके एक्वेरियम में अगर आप बहुत अच्छे ढंग से पानी वानी चेंज अच्छे ढंग से करते हैं। अब पानी चेंज का जहाँ तक बात है तो आप थर्टी परसेंट वीकली चेंज करें गर्मी के दिनों में, अभी गर्मी का दिन है तो थर्टी परसेंट कर सकते हैं।
और ठंड के दिनों में 15 से 20 दिन में 30 परसेंट आपको वाटर चेंज करना है। ठंड में ज़्यादा चेंज नहीं करनी चाहिए, इससे आपकी फिशेस को दिक्कत हो सकती है, ठीक है? तो ये थी parrot फिशेस के ऊपर वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और एक लाइक करेंगे, ठीक है? इसी तरह मैं धीरे धीरे अभी कुछ 10-12 दिन में अपने सारे टैंक को अपडेट वाला वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत दिन से कोई भी वीडियोस आ ही नहीं रही थी हमारे चैनल पे, ठीक है? तो अभी मैं 10 से 12 दिन के अंदर सारा टैंक आपको एक एक करके दिखा दूंगा। तो एंजल फिश वाला टैंक तो आप देख चुके हैं, आज parrot का टैंक देख लिए, अगले दिन कोई और भी फिशेस को दिखाऊंगा, न्यू वाली सिकलेट को दिखा दूंगा, ठीक है? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. कोई भी क्वेरीज हो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप जरूर पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।